बहुत अरसे से, करीब दो दशक से मैं उनका नाम सुन रहा हूँ। पूरे विश्व में उनकी बहुत कीर्ति प्रतिष्ठा है और भारतीय धर्म दर्शन, अध्यात्म और संस्कृति को वैश्विक पटल के ऊपर पूरी प्रामाणिकता के साथ और वैज्ञानिकता के साथ प्रतिष्ठापित करने के लिए जिन्होंने बहुत प्रशस्त काम किया है, ऐसे भाई श्री Rajiv Malhotra जी हमारे बीच में हैं। उनका सबकी ओर से बहुत बहुत अभिनंदन है। और वो पहली बार पतंजलि योग पीठ में आए हैं और क्योंकि अब किसी बहुत बड़े अनुष्ठान में नहीं, आज एक जो है उनके साथ में एक आत्मीय संवाद का ये क्रम यद्यपि पहले शुरू हो चुका था, लेकिन उनका भौतिक रूप से, व्यवहारिक रूप से यहाँ प्रथम आगमन हुआ है। एक बार पुनः उन सब की ओर से बहुत बहुत उनका अभिनंदन है। जिस भारत की संस्कृति एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ चौदह वर्ष पुरानी है और जिसका पूरे यूरेशिया में साम्राज्य था, जो आर्यावर्त देश, जो भारतवर्ष और भारतीय शासकों का साम्राज्य, माने आज जिसको यूरोप कहा जाता है उसके कुछ भाग से लेकर के, माने यवन से लेकर के, रोम मिस्र से लेकर के ईरान, इराक, अफगानिस्तान और फिर इधर पूर्व में जो है वर्मा और बांग्लादेश और वियतनाम तक। देखो, दो तरह से साम्राज्य होता है, एक राजनीतिक साम्राज्य होता है, एक बौद्धिक साम्राज्य होता है। भारत का बौद्धिक साम्राज्य तो इतना उन्नत था, इतना विराट था, और हमने कभी किसी को नीचा दिखाने के लिए नहीं, बल्कि जो है सदा से हमारी संस्कृति में एक शब्द प्रयोग होता आया है, देवासुर संग्राम, धर्म युद्ध। हमने धर्म की प्रतिष्ठापना के लिए, देवत्व की प्रतिष्ठापना के लिए, न्याय की प्रतिष्ठापना के लिए कार्य किया। जो है कभी किसी के साथ क्रूरता नहीं की, कभी जो अन्यायपूर्ण तरीके से धन का अर्जन नहीं किया। हमारे यहां पर धर्म को सबसे पहला तत्व मानना, उसके बाद में अर्थ को, उसके बाद में काम को, और अंतिम गंतव्य हमने जीवन का मोक्ष को माना। तो ये जो पूरी कल्पना है हमारी, जो पूरा संकल्प है हमारा, जो पूरा दर्शन, जिसको आज की भाषा में जो विचारधारा, आइडियोलॉजी या जो हमारे प्रिंसिपल्स, सिद्धांत, वो बहुत ऊंचे थे। वो सदा से, हम प्रवाह से बोले तो अनादिकाल से ये। और अब भारत और भारतीयता के ऊपर हम जा, जा, आगे जाकर के देखें तो भारत का सदा से वैश्विक चिंतन रहा है।
लेकिन भारत की इस अपरिमित सामर्थ्य से, चाहे उसका वह भौगोलिक सामर्थ्य है, चाहे उसका आर्थिक सामर्थ्य है, भारत का राजनीतिक सामर्थ्य है, सबसे बड़ा जो उसका बौद्धिक चारित्रिक सामर्थ्य है, तो ये कोई हमने तो निर्मित किया नहीं सब कुछ इस राष्ट्र को, ये तो ईश्वरीय विधान से सब कुछ निर्मित हुआ है। और उसमें जो है जब हम अतीत में जाकर के देखते हैं तो हमें साफ-साफ दिखता है कि भगवान का विशेष अनुग्रह इस भूखंड पर रहा है, जिसको हम भारतवर्ष कहते हैं। अब इस भारत को नीचा दिखाने के लिए जो वैश्विक ताकतें हैं, चाहे उसमें राजनीतिक ताकतें हैं, चाहे वैश्विक पंथ हैं, उनको आज तो धर्म ही का नाम दे दिया जाता है, इसलिए रिलीजियस पावर्स हैं। रिलीजियस शब्द क्योंकि उनके अनुकूल ही बैठता है, तो अब उनको हिंदी रूपांतरण में जैसे अनुवाद में बहुत सी भ्रांतियां हुई हैं, तो चाहे वो धार्मिक ताकतें हैं, चाहे आर्थिक ताकतें हैं, चाहे वो तथाकथित सामाजिक ताकतें हैं, राजनीतिक ताकतें हैं, वो कभी वो भारत का उदय नहीं देखना चाहती। और हमने इस बात को बार-बार यहां पर कहा है कि जिस भारत का पूरे यूरेशिया में सामाजिक, आध्यात्मिक, आर्थिक और राजनीतिक बहुत बड़ा साम्राज्य था, और आज भी जो है उसकी जड़ें नष्ट नहीं हुई हैं। माना कि उसके ऊपर बहुत वार हुए हैं, प्रहार हुए हैं, क्षत विक्षत हुआ है, लेकिन उससे जो उसकी जड़ें हैं वो हिली नहीं हैं। और दूसरे बहुत बोनी विचारधाराएं हैं, वो तो खुद उनकी चूल्हे अपने आप ही हिली हुई हैं, कोई हमने नहीं हिलाई और हम किसी को हिलाना भी नहीं चाहते। लेकिन पूरे वैश्विक स्तर पर जो भारत और भारतीयता को नष्ट करने के लिए जो षड्यंत्र हो रहे हैं, उनके ऊपर उन्होंने बहुत प्रामाणिकता से काम किया है। और उसके लिए उनके एक विश्व में प्रसिद्ध पुस्तक Breaking India, उसका नाम जो थोड़ा बहुत भी अंग्रेजी पढ़े लिखे हैं या सोशल मीडिया आदि को समझते हैं, वो उसको बहुत उन्होंने पढ़ा है और पूरे विश्व के बौद्धिक जगत में जो बहुत चर्चित नाम है और उनके काम हैं, ऐसे श्री Rajiv Malhotra जी से मैं कहूंगा कि वो आज सबको निष्कर्ष के रूप में अपना प्रबोधन दें। आज उनका ये प्रथम प्रबोधन होगा और उसके बाद हम चाहेंगे कि वो एक लंबी श्रृंखला भी पूरे वैश्विक परिप्रेक्ष्य में भारत और भारत की क्या की क्या आवश्यकता, उपादेयता है, उसकी क्या भूमिका है भारत की पूरे विश्व में, उसको लेकर के वो आगे भी इस एक व्यापक चर्चा हमारे बीच में करेंगे। पतंजलि योगपीठ आकर के उन्होंने देखा है और यहाँ के प्रकल्पों से वो बहुत अभिभूत भी हैं। आचार्य कुलम में भी वो गए और मुझसे आकर के कहने लगे कि बाबा जी, जो ये आचार्य कुलम है, ऐसी तो शिक्षा व्यवस्था पूरे भारत में होनी चाहिए। हमने कहा संकल्प तो हमारा यही है, ये तो हमारा एक पायलट प्रोजेक्ट है और भारत की शिक्षा दीक्षा और क्योंकि व्यवस्था परिवर्तन, मैंने बार बार इस बात को कहा है, वो शिक्षा के परिवर्तन से होगा। आधार वो है, नींव वो है और उसके ऊपर ये व्यवस्था परिवर्तन का भवन खड़ा होगा। मैं आदरणीय श्री राजीव जी से प्रार्थना करूंगा कि वो सबको संबोधित करे।